Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग तैयारी कर रहे हैं compitition exam की, जिसमें maths के क्वेश्चन पूछा जाता है। Maths के वो क्वेश्चन दोस्तों जिसको बनाने में बहुत ही कठिन होता है, उसको हम लोग बनाने का सही तरीका और कम समय में बनाने के लिए ट्रिक देखेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, ये इस वीडियो सीरीज़ का ग्यारहवां नंबर का पार्ट है। अन्य पार्ट देखने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और साथ ही साथ प्लेलिस्ट पर भी सजो करके रखा है। जब भी आपको समय मिलता है दोस्तों जरूर देखा कीजिए। मात्र बीस से पच्चीस सेकंड में हल करने का तरीका वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो पर बने रहिए दोस्तों, वो भी बिना कॉपी पेन उठाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों, जो भी मैं बताता हूँ आप उसका जरूर प्रैक्टिस किया कीजिए। चलिए प्रश्न देख लेते हैं। बीस संख्याओं का औसत पैंतीस आता है। बाद में यह पता चलता है कि औसत निकालते समय एक संख्या पचासी को गलती से पैंतालीस पढ़ा गया है, सही औसत क्या है? दोस्तों बीस संख्याओं का जो औसत है वो कितना दिखा रहा है, पैंतीस आता है। लेकिन क्या चल रहा है बाद में पता चल ये चला कि जो हमें जहाँ पास पचासी लिखना था उसकी जगह गलती से क्या लिख दिया गया है, पैंतालीस लिख दिया गया है और हमको जो सही औसत है उसको निकालना है। ठीक है, तो अर्थात हमें क्या निकालना लिखना था, पचासी लिखना था, लेकिन लिखा गया है कितना दोस्तों, कितना लिखा गया है, पैंतालीस लिखा गया है। पचासी की जगह पैंतालीस लिखा गया है, लेकिन हम यहाँ पास क्या लिखा गया है, कम लिखा गया है। तो अर्थात यहाँ पास कितना कम लिखा गया है दोस्तों, तो पचासी में से पैंतालीस जब हम लोग घटा देंगे तो हम लोग देखेंगे दोस्तों यहाँ पास कितना कम लिखा गया है, चालीस कम लिखा गया है। ठीक है, और औसत को की जो संख्या दोस्तों कितनी संख्या है, बीस संख्या, तो हम लोग क्या कर देंगे, इसको बीस से भाग दे देंगे। ठीक है, तो औसत में क्या हो जाएगा, हमें वृद्धि करना होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है संख्या है वो पैंतालीस लिखा हुआ है, क्यों, चूँकि हमको लिखना क्या था, पचासी लिखना था, तो ज़्यादा लिखना था, लेकिन लिखा गया है क्या, कम लिखा गया है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर दोनों का अंतर देख लेते हैं। तो चालीस हो गया और चालीस बट्टे हम लोग जिस संख्या से औसत निकाल रहे हैं भाग दे करके, तो हम उसका भाग दे देते हैं। तो चलिए इसको भाग देते हैं, बीस एकम बीस, बीस दूनी क्या हो जाएगा, चालीस। तो औसत में क्या हो जाएगा दोस्तों, वृद्धि होगा, क्योंकि हम लोग को क्या लिखना था, ज़्यादा की जगह हम लोग ने कम लिखा है, अर्थात हमारे पास जो संख्याएँ हैं बीस जो संख्या है वो छूट गया है, तो औसत में क्या हो जाएगा दोस्तों, दो की वृद्धि हो जाएगी। अगर इसी की जगह जस्ट इसका उल्टा होता, अर्थात पैंतालीस की जगह दोस्तों वो हम लोग क्या लिख देते, पचासी लिख देते, पैंतालीस हमें क्वेश्चन में दिया रहता और उसकी जगह हम लोग पैंतालीस पचासी लिख देते, तो क्या होता है दोस्तों, मिस्टेक बस, तो हम लोग यहाँ पास देखते कि इसमें बीस का अंतर आ रहा है और यही बीस क्या होता है उसको हम लोग कम कर देते, उस समय क्या होता है हम लोग को दो को घटाना पड़ता। ठीक है ना, तो हम आपको ये चीज़ समझना है कि कहाँ पास घटाना और कहाँ पास बढ़ाना है। तो चलिए यहाँ पास देखिए दो, इसमें क्या होगा, औसत में वृद्धि होगा। तो चूंकि यहाँ पास दिया हुआ है पैंतीस, तो पैंतीस में हम लोग जब क्या करेंगे, दो जोड़ देंगे तो उसका जो औसत मान हो क्या हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा। और सैंतीस आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा compitition exam में तो इसी तरीके से सॉल्व कीजिएगा। देखने से क्वेश्चन दोस्तों कठिन लगता है लेकिन है नहीं, ठीक है ना।
मैं जो बताया हूँ आपको तो आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। इसमें सिर्फ ये चीज़ ध्यान रख देनी है कि जो गलती से मिस्टेक बस जो लिखा गया दोस्तों उससे संख्या कम है या ज़्यादा है, ठीक है। अगर गलती से अगर दी हुई संख्या से कम लिखा जाता है तो संख्या के औसत में क्या होगा, वृद्धि होगा। या फिर अगर क्या होता है कि दी हुई संख्या से अधिक लिखा जाता है गलतीवश तो उस समय क्या हो जाएगा, औसत में कटौती होगी, ठीक है। तो हाँ, इस तरीके का आपको ध्यान रखना होगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये प्रश्न थोड़ा सा अचंभित लग सकता है लेकिन है सरल, देखने से कठिन नहीं लग रहा है, ठीक है। शायद आप इसको बना सकते हो। प्रश्न देख लेते हैं। एक लिफ्ट की जो क्षमता है बारह वयस्क या बीस बच्चे की है। इस लिफ्ट पर पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क और चढ़ सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पास दोस्तों जो दिया हुआ है प्रश्न को समझिए, जो लिफ्ट है उसकी जो क्षमता है कितनी है, बारह वयस्क है या बोला है, ठीक है ना, या बीस बच्चे, या तो फिर वहाँ पर अगर वयस्क चढ़ते हैं तो बारह वयस्क चढ़ सकते हैं, अगर बच्चे भी चढ़ते हैं तो दोस्तों बीस बच्चे चढ़ सकते हैं। दोनों ये अलग अलग है ना, एक साथ नहीं लेना है। बारह वयस्क और बीस बच्चे नहीं बोला गया है, क्या बोला गया है, बारह वयस्क या बीस बच्चे, या तो फिर बारह वयस्क या फिर बीस बच्चे लिफ्ट पर चढ़ सकते हैं। तो अब आगे प्रश्न में ये बोला गया है कि पंद्रह बच्चों के साथ जो है वयस्क और कितने चढ़ सकते हैं, मतलब उस लिफ्ट में जो है दोस्तों पंद्रह बच्चे पहले से ही चढ़ चुके हैं और वयस्क जो है दोस्तों कितना और चढ़ेगा। तो यहाँ पर जो पहला लाइन दिया हुआ है दोस्तों बारह वयस्क जो है, बारह वयस्क जो है दोस्तों वो कितने के बराबर है, वो है दोस्तों बीस चिल्ड्रन के बराबर। चलिए इसको बी सी लिख देते हैं, ठीक है, इसको सरल कर देते हैं। तो सरल करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, ये चार तिया, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन चौक हो रहा है बारह, चलिए इसको चार से कटा देते हैं, ठीक है, चार तिया हो जाएगा दोस्तों बारह और क्या हो जाएगा चार पंचे बीस, मतलब जो हमारे पास जो है तीन वयस्क जो है वो कितने के बराबर है, पाँच चिल्ड्रन, चार पाँच बच्चों के बराबर है। लेकिन जो लिफ्ट दिया हुआ है दोस्तों, इस लिफ्ट में क्या हुआ है, पंद्रह बच्चे पहले से ही चढ़े हुए हैं, लेकिन उसकी जो क्षमता है वो कितने बच्चों की है, बीस बच्चों की है। तो ऑलरेडी इसमें कितना बच्चे चढ़ चुके हैं, पंद्रह बच्चे हैं, और हमें इसमें और कितना चढ़ा सकते हैं, उसमें हम लोग और चढ़ा सकते हैं दोस्तों पाँच बच्चे चढ़ा सकते हैं, ठीक है, पाँच बच्चे चढ़ा सकते हैं। लेकिन हमको कितने वयस्क चढ़ाना है इसको पूछा गया है। लेकिन इसी पाँच चिल्ड्रन की जगह हम लोग कितने वयस्क ले सकते हैं, हम लोग यहाँ पास देखिए ना, तो पाँच चिल्ड्रन जो बराबर है उसकी जगह कितना वयस्क ले सकते हैं, तीन वयस्क ले सकते हैं। अर्थात पंद्रह जो है बच्चे रहेंगे और तीन क्या रहेगा दोस्तों, यहाँ पास जो है पाँच बच्चों की जगह कितना आ जाएगा, तीन वयस्क आ जाएंगे। तो वयस्कों की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। और तीन जो है आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जब भी इस तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा दोस्तों तो उम्मीद करता हूँ आप जरूर ही सही सही बनाओगे। चलिए देख लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा इसको भी दोस्तों समझने की ज़रूरत है, और जैसे ही आप इसको समझोगे क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। दोस्तों मैथमेटिक्स के लिए आपके लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां से आप दोस्तों उसको जरूर रिफर कीजिए ताकि आपका वन डे compitition exam जो है आपके लिए आसानी से क्रैक हो जाएगा। और वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों जरूर लाइक कीजिए, ये और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस वीडियो का फ़ायदा भी उन लोगों को मिल सके जो compitition exam की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों और भी अगर जो क्वेश्चन अगर आपसे जिस भी टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन अगर आप नहीं बन रहा है आपसे, तो उस क्वेश्चन को भी कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछिए। नेक्स्ट वीडियो या आने वाले वीडियो में मैं उस क्वेश्चन को मेंशन करके समझाने की कोशिश करूँगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा आज का ये फिर से वाला अगला क्वेश्चन जो है दोस्तों कार्य मजदूरी से संबंधित प्रश्न है। चलिए प्रश्न है दोस्तों, छः पुरुष या बारह महिलाएं किसी काम को बीस दिनों में कर सकती है, आठ पुरुष तथा सोलह महिलाएं उसके दुगने काम को कितने दिन में समाप्त करेगी। प्रश्न को समझने वाली बात है दोस्तों। एक जगह लिखा क्या लिखा है, छः पुरुष या बारह महिलाएं, या तो छः पुरुष या तो फिर बारह महिलाएं उस काम को मिल करके करते हैं दोस्तों। कितने दिन में करते हैं, मिल करके नहीं करते हैं, क्या करते हैं उसको बीस दिन में कंप्लीट करते हैं। अर्थात छः पुरुष जो है उस काम को बीस दिन में करते हैं और बारह महिलाएं भी उस काम को बीस दिन में ही करती है। हमको ये बताना है कि जो आठ पुरुष है तथा सोलह महिलाएं, मतलब आठ भी पुरुष है और सोलह भी महिलाएं हैं, जब दोनों मिल जाते हैं दोस्तों तो उस समय जो इससे दुगना जो काम है उसको काम करने में कितना समय जो है कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे, अर्थात कितने दिन का समय लगेगा, उसको प्रश्न को हमको पहले अच्छे से समझना होगा। ठीक है, तो यहाँ पास देखो दोस्तों, यहाँ पास दिया हुआ छः पुरुष या बारह महिलाएं, अर्थात छः जो है मेल है और साथ ही साथ दोस्तों बारह फीमेल है, तो बारह एफ लिख देते हैं। और इसको सरल करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, दो तिया हो जाएगा छः और क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये छः ये है दोस्तों बारह है तो ये क्या हो जाएगा, दो छः का बारह। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा फीमेल, और साथ ही साथ क्या हो जाएगा ये मेल हो जाएगा। ठीक है, अब देख लेते हैं हम लोग यहाँ पास हमें बताना है कि आठ पुरुष और छः सोलह महिलाएं की जो है उस काम को, उसके दुगने काम को कितने दिन में कर लेता है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, या तो फिर आठ पुरुष है या उसको हम लोग महिला में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर जो महिलाएँ हैं दोस्तों उसको क्या कर सकते हैं, जो है हम लोग पुरुष में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे ही चलिए इसको कोई भी तरीके से हम लोग करके देख लेते हैं। तो यहाँ पास देख सकते हैं दोस्तों कि इन दोनों जब मिल करके कार्य करते हैं तो 20 दिन में कंप्लीट कर लेते हैं दोनों के दोनों, और इन इसका जो है दोस्तों काम जो है कितना हो गया है, दुगना हो गया है। ठीक है, तो दुगना हो गया तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अब देखो हमें क्या करना है, मेल और फीमेल, ध्यान दीजिए दोस्तों, मेल और फीमेल दोनों को क्या करना है, इक्वल कर लेना है। अगर दोस्तों यहाँ पास जो है सोलह महिलाएं हैं, हम लोग को अगर पुरुष में कन्वर्ट करना है, ठीक है, सोलह जो महिलाएं हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, पुरुष में कन्वर्ट कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, इसको पहले और भी सरल कर लेते हैं। यहाँ पास देखिए दोस्तों तीन मेल जो है वो कितने फीमेल के बराबर हैं, छः फीमेल के बराबर हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पास हम लोग सोलह महिलाएं हैं तो सोलह महिलाएं जो है वो कितने पुरुष के बराबर होगा उसको पहले निकाल लेते हैं। ठीक है, तो तो दोस्तों यहाँ पास देख लेते हैं जो सोलह महिलाएं हैं वो कितने पुरुष के बराबर होगा।
चलिए इसमें जो दिया हुआ है दोस्तों अनुपात, उसको हम लोग दूसरे तरीके से देख लेते हैं। चलिए उसमें से क्या हो रहा है, मिस्टेक थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, तो हम लोग देख लेते हैं इसको। देखो अनुपात जो दिया हुआ है दोस्तों उसको सरल अनुपात में तोड़ेंगे ना। छः जो है दोस्तों अनुपात बारह, अर्थात ये छः जो मेल जो है वो कितने फीमेल के बराबर है, बारह फीमेल के बराबर है। तो ये क्या हो जाएगा, छः कम छः, छः दूनी बारह। तो यहाँ पर हम लोग और भी सरल तरीके से इसको तोड़ सकते हैं ना, अर्थात जो एक पुरुष जो है वो कितने महिलाओं के बराबर है दोस्तों, वो दो महिलाओं के बराबर है, ठीक है। तो एक जो है दोस्तों जो हमारे पास एक मेल जो है वो कितने फीमेल के बराबर है, दो फीमेल के बराबर है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास आठ महिलाएं हैं, उसको हम लोग क्या कर देंगे, जो है पुरुष में कन्वर्ट कर देंगे, मेल में कन्वर्ट कर देंगे। तो कितने मेल के बराबर होगा दोस्तों, जब एक जो पुरुष है वो दो फीमेल के बराबर है तो सोलह जो महिलाएं हैं वो कितने के बराबर होगा, आठ पुरुष के बराबर होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या निकालेंगे दोस्तों, कुल मिलाकर के कितने पुरुष हो गए, आठ आठ सोलह पुरुष हो गए। कितना पुरुष हो गए, सोलह पुरुष हो गए हम। और ये कितने दिनों में काम करते हैं दोस्तों, डी दिनों में काम करते हैं। और इससे कितने गुनों काम को करते हैं, दो गुने काम को करते हैं। तो चलिए इस तरह के हो गया, निकल गया। अब हम लोग आगे निकालते हैं, पुरुष लेना है ना, छः पुरुष को है कितने दिनों में काम करते हैं, बीस दिनों में काम करते हैं। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छः गुणा ये हो जाएगा बीस बटे एक, क्योंकि उस काम का क्या है एक है और यहाँ पास बोला गया है दो, तो हमको क्या निकालना है, डी टू का मान निकालना है, ठीक है। जब हम लोग पक्षांतर करेंगे दोस्तों तो ये क्या हो जाएगा, ये जो दो है इधर पक्षांतर होकर क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा दो, और ये जो सोलह है वो कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो क्या लिख देते हैं, यहाँ सोलह लिख देते हैं। चलिए इसको काट देते हैं, दो एकम दो क्या हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह, ठीक है। फिर से इसको काट देते हैं तो ये कटेगा तो दोस्तों कितने बार में कटेगा, ये कट जाएगा दो तिया छः और ये क्या हो जाएगा दो चौके आठ, फिर ये दो से कटेगा दो दहम बीस और क्या हो जाएगा दो दूनी चार। अब फिर इसको काट देते हैं, दो एकम दो और दो पंचे दस, और बचा कितना दोस्तों हमारे पास पाँच और तीन, तो पाँच तिया हो जाएगा दोस्तों पंद्रह। तो दोनों मिलकर के दोस्तों पुरुषों अर्थात आठ पुरुष और सोलह महिलाएं जो मिलकर के उस काम को कितने दिन में करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दिन में करेंगे। तो पंद्रह आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा तो आपको सिर्फ इसमें जो है महिला एवं पुरुष का जो मान दिया हुआ है, संख्याएं दी हुई है, उसको क्या करना पड़ेगा, इक्वल करना पड़ेगा। या तो फिर आप उस, आप उसके बाद पुरुष पुरुष को लेकर के बना सकते हो या फिर महिलाएं महिलाओं को लेकर के आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप जो है बहुत ही कम समय में इसको सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है, लेकिन दोस्तों आप उसको सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश कीजिए। जो अभी मुझसे हुआ है उसमें आप थोड़ा सा समय अधिक लग ले लीजिए, लेकिन क्वेश्चन को आप ज़रूर सॉल्व कीजिए, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद।